नमस्कार, आप सबको स्वागत है आपका Criss Cross Classes के चैनल पे, जहां आज हम डिस्कस करने वाले हैं कक्षा ट्वेल्थ का इतिहास का थर्टीन चैप्टर, जो कि हमारा महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन। इस चैप्टर का हम क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, मतलब इसके जो Important Questions हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि तीन मार्क्स के होने वाले हैं। हालांकि इसी में आप जोड़ सकते हो, मतलब तीन नंबर और पाँच नंबर वाले जितने भी प्रश्न होंगे वो हम इस वीडियो के माध्यम से जानकारी प्राप्त कर लेंगे। और साथ ही साथ आपको बता दिया जाए कि एक अंक वाले जो प्रश्न हैं हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, राइट। इसके ऊपर हम वीडियो बना चुके हैं और साथ ही साथ डिटेल नोट्स का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। For detail notes, important question, quizzes and for other content you can visit on our official website name crisscrossclasses dot in. आप यहाँ पर जाके सारा का सारा कंटेंट प्राप्त भी कर सकते हैं, इसलिए आपको मिल भी जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। तो महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन इस चैप्टर की वीडियो हम ऑलरेडी बना चुके हैं, जाके जरूर देखिएगा। तो ये वो वाले प्रश्न होने वाले हैं जो कि काफी बार एग्जाम में पूछे भी गए हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, इसके बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तुम्हारा पहला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन कब आरंभ हुआ? हमारा पहला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन कब आरंभ हुआ और इसे स्थगित करने के क्या कारण थे? आपको बता दिया जाए, असहयोग आंदोलन का मतलब है, यहाँ पे इस वर्ड को समझिएगा, असहयोग का मतलब है सहयोग ना देना। सहयोग देने का मतलब तो सबको पता है कि भाई अंग्रेजी शासन यहाँ पर था, व्यापार कर रहा था, जब तक भारतीय लोग उनको अंग्रेजों को सहयोग देते रहेंगे तब तक क्या होता रहेगा कि भाई अंग्रेज भारत में बने रहेंगे। तो गांधी जी ने बोला कि भाई हमारे को असहयोग आंदोलन स्टार्ट करना चाहिए जहां पर हम अंग्रेजों को बिल्कुल भी सहयोग नहीं देंगे, तो इसे असहयोग आंदोलन बोला गया। और हालांकि हम बात करें असहयोग आंदोलन जो था चौरी चौरा कांड के बाद वापस ले भी लिया गया था। तो सन उन्नीस सौ बीस में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत भी की थी। इस आंदोलन के तहत गांधी जी ने सभी भारतीयों से अंग्रेजों के सभी सामानों एवं सेवाओं को त्यागने की अपील की थी। आंदोलन में कहा था, मतलब गांधी जी की पुस्तक थी, राइट, हिंद स्वराज, उसके अतिरिक्त उन्होंने ये पुस्तक जो थी जेल में ही रखी थी। उन्होंने पुस्तक में लिखा था कि अगर अंग्रेजी सरकार या फिर अंग्रेजी शासन जो है अगर भारत में बनी हुई है तो वह सिर्फ इसी वजह से है क्योंकि भारतीय लोग उनको सहयोग दे रहे हैं। तो उन्होंने बोला कि अगर हम उनका सहयोग देना बंद कर देंगे तो अंग्रेजी शासन चला जाएगा। तो सामानों और सेवाओं को त्यागने की अपील की गांधी जी ने। उन्होंने विद्यार्थियों से अपील की कि वे स्कूल ना जाएं, वकीलों से अपील की कि अदालत ना जाएं, किसानों से कहा कि तुम कर चुकाना बंद कर दो, जिससे क्या होगा कि उनका सहयोग जो है बंद हो जाएगा। हालांकि ये सहयोग जो था काफी हद तक सक्सेस भी रहा था। यह आंदोलन बहुत बड़े स्तर पर सफल रहा। अवध के किसानों ने कर चुकाना बंद कर दिया। उन्नीस सौ इक्कीस में, यहाँ पे उन्नीस सौ इक्कीस है, उन्नीस सौ इक्कीस में देश में तीन सौ छियानवे हड़तालें हुई और इन हड़तालों में लगभग बोल सकते हो कि भाई छह लाख मजदूर इसमें शामिल हुए थे। विद्यार्थियों ने स्कूल और कॉलेज जाना बंद कर दिया, वकीलों ने अदालतों का बहिष्कार कर दिया, अदालत जाना उन्होंने बंद कर दिया। उत्तरी आंध्र की पहाड़ियों में जनजातियों के ने वन्य कानून मानने से मना कर दिया। अब यहाँ पे वन्य कानून आप समझिएगा, आपको ये भी बता दिया जाए, वन्य कानून का मतलब था कि जो भारत के जंगल थे, उसमें क्या था कि भाई भारत के जंगल में जो भी किसान थे या फिर जो भी वनवासी थे या फिर जितने भी आप बोल सकते हो जनजाति जो जंगल में रहती थी, उन सबको मना कर दिया कि भाई आप शिकार नहीं करोगे, आप लकड़ी इकट्ठी नहीं करोगे, आप वहाँ पे जंगल में जितने भी फल फ्रूट हैं आप वो नहीं ले सकते हैं। तो उनका जीवन जो था आप बोल सकते हो बहाल हो गया, मतलब उनको जीवन में कठिनाइयां आने लगे। अब यहाँ पे जो जनजातियां थी वो डेफिनेटली जो वन्य कानून था उनको मानने के लिए मना ही करेगी, क्योंकि गांधी जी ने आवाज उठाई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद पहली बार किसी आंदोलन ने अंग्रेजी शासन को हिला कर रख दिया था, जो कि कौन सा था, असहयोग आंदोलन था। फरवरी 1922 में संयुक्त प्रांत के क्षेत्र चोरा चोरी चोरा के एक पुलिस स्टेशन में किसानों के एक समूह ने आग लगा दी, जो कि एक बोल सकते हो कि हिंसा थी, राइट। और गांधी जी हिंसा पे बिल्कुल भी जोर नहीं देते थे, वो अहिंसावादी थे। तो इस हिंसा की वजह से गांधी जी ने बोला कि भाई ये गलत हुआ, जो लोग मारे गए हैं, ठीक है, उसके लिए मैं क्या करूंगा भाई, अपना असहयोग आंदोलन वापस ले लूंगा। तो इस आग की वजह से कई पुलिस वालों की जान भी चली गई थी। गांधी जी ने हिंसा का विरोध किया और अपने असहयोग आंदोलन को वापस भी ले लिया था। इस तरह असहयोग आंदोलन का अंत हो गया था। होप कि आपको ये वाला प्रश्न जो है वो समझ में आ गया होगा अच्छे से। आगे हम डिस्कस करेंगे। दूसरा है कैबिनेट मिशन भारत कब आया और इसकी क्या सिफारिशें थी। तो 1946 में कैबिनेट मिशन भारत में आया था और इसकी सिफारिश जो है वो निम्नलिखित थी, जो कि हम डिस्कस करने वाले हैं। ब्रिटिश प्रांतों और देशी राज्यों को मिलाकर एक भारतीय संघ का निर्माण किया जाएगा। संघ की एक कार्यपालिका और विधानमंडल होगा, जिसमें ब्रिटिश प्रांतों और देशी राज्यों का देशी राज्यों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। प्रांतों को यह कहकर अधिकार दिया गया कि वह अलग शासन संबंधी समूह बनाएं। भारत के अलग अलग प्रांतों को तीन समूह में बांटा गया: मद्रास, बंबई संयुक्त प्रांत, मध्य मध्य प्रांत, बिहार और उड़ीसा पहला। दूसरा है उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत, पंजाब और सिंध। तीसरा है बंगाल और असम। प्रत्येक समूह को अधिकार दिया गया और जो भी अधिकार दिए गए, आप बोल सकते हो कि भाई यहाँ पर आप बोल सकते हो कि ये तीन समूह बनाए गए, राइट। तीनों समूह जो थे आप बोल सकते हो तीनों समूह को अलग-अलग अधिकार दिए गए कि भाई हर किसी का अलग-अलग अधिकार होगा कि वह अपने विषय के संबंध में निर्णय ले सके। मतलब यहाँ पर ए बी सी और यहाँ पे जो दे रखा है, यहाँ पर तीनों समूह के पास अधिकार था कि वो किसी भी विषय में, मतलब उनका जो भी विषय होगा वो खुद निर्णय ले सकते हैं और शेष विषय प्रांतीय मंडल को सौंप देंगे। संविधान के निर्माण से संबंधित सिफारिशें हुई इसमें कैबिनेट मिशन में। प्रति 10 लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य का निर्वाचन होगा। प्रांतों के संविधान सभा में प्रतिनिधित्व आबादी के आधार पर किया जाएगा। रियासतों को भी जनसंख्या के आधार पर ही प्रतिनिधित्व दिया जाएगा। केंद्र में एक अस्थायी सरकार की स्थापना होगी और उसमें सर भारत के सभी प्रमुख दलों के प्रतिनिधियों को शामिल किया जाएगा। इंग्लैंड भारत को सत्ता सौंप देगा। इस सिलसिले में जो मामले उत्पन्न हो उन्हें तय करने के लिए भारत और इंग्लैंड के बीच एक संधि होगी। ये कैबिनेट मिशन में तय हुआ था।
आगे है, गांधी जी ने जितने बड़े राजनीतिज्ञ थे, मतलब गांधी जी जितने बड़े राजनीतिज्ञ थे उतने ही बड़े समाज सुधारक भी थे। तो इस कथन को हमारे को स्पष्ट करना है और ये क्वेश्चन मोस्ट प्रोबेबली पूछा भी जा सकता है, तो याद रखिएगा कि काफी इंपॉर्टेंट में मेन क्वेश्चन में आप इसको कंसीडर कर लीजिएगा। तो भारत में गांधी जी एक जन नेता के रूप में उभरे थे, मतलब आप बोल सकते हो जनता के नेता में। क्यों? क्योंकि कई जगह तो ऐसा था कि गांधी जी को भगवान के रूप में देखने लगे, गांधी जी भगवान के रूप में आने लगे कि भाई गांधी जी भगवान है, किसानों के हित में आवाज उठा रहे हैं, मजदूरों के हित में आवाज उठा रहे हैं, तो गरीबों के तो मसीहा बन गए थे गांधी जी, राइट। उन्होंने अपने आंदोलनों में केवल अमीर वर्ग को ही नहीं शामिल किया, बल्कि उन्होंने गरीब वर्ग को भी शामिल किया, जैसे किसान, श्रमिक, कारीगर और भी बोल सकते हो कि जो भी जो भी गरीब वर्ग थे उन सबको शामिल किया गया और सबको बराबर हिस्सेदारी भी दी थी, राइट। गांधी जी को यह पता था कि देश में अमीरों की संख्या केवल मुट्ठी भर है और इतने से अमीर लोगों के साथ अंग्रेजी शासन को हिला पाना बहुत ज्यादा मुश्किल होगा, इसलिए उन्होंने देश के सभी लोगों को आंदोलन में शामिल किया ताकि वह अंग्रेजी शासन के अंग्रेजी शासन को पूरा जड़ से खत्म कर दे, मतलब पूरी तरह से उसको हटा दे। गांधी जी के प्रयासों के कारण हजारों की संख्या में किसान, श्रमिक और कारीगर आंदोलन में शामिल हो गए, ठीक है। इसी वजह से आप बोल सकते हो कि भाई जनता के लिए एक नेता के रूप में उभरे थे। सभी आंदोलनकारियों ने गांधी जी को सम्मानपूर्वक महात्मा कहा और यहाँ पे महात्मा जो नाम दिया गया था वो आपको याद रखना है, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा गांधी जी को महात्मा नाम दिया गया था। गांधी जी ने भारत के सामान्य लोगों जैसी वेशभूषा अपनाई ताकि वह खुद को सामान्य लोगों से जोड़ सके। हालांकि गांधी जी की स्थिति खराब नहीं थी, अच्छी खासी थी, वकील थे पेशे से, अच्छे परिवार से भी आप बोल सकते हो। तो उन्होंने क्या किया कि गांधी जी ने सामान्य लोग जैसे बनने के लिए उन्होंने सामान्य सी वेशभूषा भी अपनाई थी। जहां एक तरफ देश के अन्य नेता सूट बूट पहनते थे, वहीं गांधी जी एक साधारण सी धोती पहना करते थे। अपनी वेशभूषा और विचारधारा के कारण लोग गांधी जी को गरीबों का मसीहा कहने लग गए और हमदर्द के रूप में देखने लग गए। गांधी जी ने सदैव हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया था ताकि आपसी मतभेदों के कारण देश की आजादी में कोई भी बाधा ना आए। तो गांधी जी ने स्वदेशी का प्रचार किया ताकि देश के लोगों का विकास हो कि भाई स्वदेशी जितनी भी चीज होगी, मतलब देश में जितनी भी चीजें बन रही है उन सारी चीजों का लोग इस्तेमाल भी करें। अन्य कार्यों के कारण गांधी जी केवल राजनीतिक नेता ही नहीं बने बल्कि एक समाज सुधारक भी बने। उन्होंने देश में स्वच्छता और आत्मनिर्भरता पर भी जोर दिया था। आगे हमारा चौथा क्वेश्चन, 1915 में महात्मा गांधी के वापस भारत आने के समय देश की दशा किस प्रकार थी? तो 1915 में गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी ने रंगभेद के लिए आवाज उठाई थी। किसके लिए? रंगभेद के लिए गांधी जी ने आवाज उठाई थी, जिसकी वजह से उनको भारत में बुलाया गया था। भारत में आकर गांधी जी ने देखा कि भारत की राजनीतिक व्यवस्था बहुत ज्यादा बदल चुकी है और कई आंदोलन देश में अन्य नेताओं द्वारा चलाए जा रहे थे। बदलते हुई स्थिति को देखते हुए गांधी जी ने अपने राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले से सलाह ली कि उन्हें क्या करना चाहिए। तो गोपाल कृष्ण गोखले जी ने कहा कि गांधी जी से एक वर्ष तक आप क्या करो, ब्रिटिश भारत की यात्रा करो, जिसे क्या है कि आपको ब्रिटिश भारत को आप जान पाओगे, समझ पाओगे, उसके बाद लोगों से रूबरू भी हो सकोगे, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि आपको करना क्या है।
आगे है हमारा पांचवा क्वेश्चन, गांधी जी ने नमक सत्याग्रह के समय नमक को ही विरोध का प्रतीक क्यों चुना, स्पष्ट कीजिए। तो 6 अप्रैल 1930 यानी उस दिन का जो दिन था, तत्काल दिन, महात्मा गांधी ने दांडी में मुट्ठी भर नमक उठाकर ब्रिटिश सरकार के खिलाफ बिगुल बजा दिया था। उन्होंने क्या किया था कि भाई नमक जो था, उन्होंने अंग्रेजी सरकार ने बोला कि नमक का इस्तेमाल जो है आप घर पर नहीं कर सकते हो, आपको बाजार से जाकर खरीदना पड़ेगा। अब गांधी जी ने बोला कि भाई ऐसा कैसे है, नमक तो जो है वो साधारण सी वस्तु है, मतलब वो हर कोई व्यक्ति यूज करता है, अमीर गरीब उच्च वर्ग निम्न वर्ग हर व्यक्ति उसको यूज करता है, तो आप ऐसा जो नियम है क्यों ला सकते, कैसे ला सकते हो। तो गांधी जी ने आवाज उठाई, मुट्ठी में नमक उठाया और इसको तोड़ दिया, मतलब कानून को तोड़ दिया। तो गांधी जी ने मार्च 1930 में नमक पर कर लगाए जाने के विरोध में 12 मार्च 6 अप्रैल तक नमक सत्याग्रह चलाया था। इसके लिए उन्होंने अपने सहयोगियों संग अहमदाबाद से दांडी तक की लगभग 400 किलोमीटर की यात्रा की थी। गांधी जी ने नमक सत्याग्रह इसलिए शुरू किया था ताकि लोग स्वयं नमक उत्पन्न कर सके, सो मतलब खुद नमक बनाए, जिसे क्या है कि ब्रिटिश शासन को लगे कि अब उनकी सत्ता ज्यादा दिनों तक नहीं चलेगी। गांधी जी समुद्र की ओर गए। इस यात्रा में हजारों की संख्या में भारतीय लोग शामिल हो गए। भारत में अंग्रेजों की पकड़ को विचलित करने वाला यह एक, एक बोल सकते हो सर्वाधिक सफल आंदोलन भी था, जिसमें अंग्रेजों ने अस्सी हजार से अधिक लोगों को जेल में भेज दिया था कि भाई आपने हमारा कानून तोड़ा तो तोड़ा कैसे, राइट। आगे डिस्कस करेंगे गांधी जी द्वारा चरखे को मानव समाज के रूप में क्यों देखा जाने लगा या फिर क्यों चुना गया। चरखे को राष्ट्रवाद का प्रतीक इसलिए चुना गया क्योंकि यह जन सामान्य से संबंधित था, मतलब सामान्य लोगों से संबंधित था, हर कोई चरखे का यूज भी करता था और स्वदेशी व आर्थिक प्रगति का प्रतीक भी था। गांधी जी ने स्वयं प्रतिनिधि, सॉरी, प्रतिदिन अपना कुछ समय चरखा चलाने में व्यतीत किया करते थे। गांधी जी का विश्वास था कि चरखा मानव श्रम के लिए गौरव को फिर से जीवित करेगा और जनता को स्वावलंबी बनाएगा। मतलब आप बोल सकते हो कि आत्मनिर्भर बनाएगा कि भाई वो खुद इन सब का इस्तेमाल करें, खुद यहाँ पर प्रोडक्शन करें, जिससे क्या है कि भारतीय जो है वो खुद अपना इस मतलब खुद अपने पैरों पे खड़े हो जाएंगे, आत्मनिर्भर बन जाएंगे, ब्रिटिश शासन में जो भी वस्तुएं हैं उनका खरीदारी नहीं करेंगे। आगे है भाई यहाँ पे चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद में की गई पहल से गांधी जी एक ऐसे राष्ट्रवादी नेता के रूप में उभरे जिनमें गरीबों के लिए बहुत ही ज्यादा सहानुभूति थी। इस बात को हमारे को स्पष्ट करना है। तो यहाँ पे 1917 में, कब 1917 है यहाँ पर, गांधी जी ने बिहार के एक जिले चंपारण में किसानों की स्थिति को सुधारने के लिए प्रयास किए थे। चंपारण के किसान नील की खेती किया करते थे, तो गांधी जी ने उनके पक्ष में अदालत में मुकदमा लड़ा और किसानों को मुआवजा दिलाया। और 1918 में गांधी जी मुख्य रूप से गुजरात में दो आंदोलन से जुड़े हुए थे। पहला था अहमदाबाद में कपड़ों की मिल में काम कर रहे जो कामगार थे उनकी काम की स्थिति को बेहतर करने के लिए गांधी जी ने क्या किया, आंदोलन किए, जिसमें क्या था कि जो मजदूर थे उनसे ओवर टाइम काम कराया जा रहा था, उनको सैलरी जो थी वो भी कम दी जा रही थी। तो गांधी जी ने बोला कि भाई ऐसा कैसे चलेगा, तो उन्होंने मजदूरों के लिए आवाज उठाई। दूसरा था खेड़ा में किसानों की फसल पूरी तरह से चौपट हो गई थी, उसके बाद भी अंग्रेजी सरकार पूरा कर मांग रही थी। तो गांधी जी ने बोला कि नहीं भाई आपको कर नहीं देना है, आपके लिए मैं आवाज उठाऊंगा। तो गांधी जी ने आवाज उठाई, उनकी कर्ज माफी के लिए समर्थन भी किया। तो इस प्रकार उन्होंने समाज के निचले वर्ग का सहयोग किया और उनका समर्थन भी प्राप्त किया था।
आगे प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस का आह्वान किसने किया, कब और क्यों किया था? तो 1946 में कैबिनेट मिशन भारत में आया था, जैसे कि अभी हमने दूसरा प्रश्न भी डिस्कस किया था, और इसने कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता कराने के लिए काफी ज्यादा प्रयास भी किए थे कि भाई दोनों में समझौता हो जाएगा तो भारत जो है वो डिवाइड नहीं होगा, विभाजित नहीं होगा। कोई भी समाधान नहीं निकल पाया। इसके कारण मोहम्मद अली जिन्ना ने 16 अगस्त 1946 के दिन प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस का आह्वान किया। उन्होंने बोला कि भाई हम प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाएंगे 1946 में, मतलब 16 अगस्त 1946। 16 अगस्त 1946 को देश में बड़े बड़े स्तर पर हिंदू मुस्लिम दंगे शुरू हो गए। यह हिंसा कोलकाता से शुरू हुई और धीरे धीरे ग्रामीण बंगाल, संयुक्त प्रांत, पंजाब और बिहार तक फैल गई। अब यहाँ पे फैल गई ना, तो यहाँ पे समझिएगा कि भाई मुस्लिम लोगों ने, मतलब उस समय जो पाकिस्तान अलग हो रहा था, उन्होंने क्या किया, इतना दंगा फसाद किया, उन्होंने औरतों का बलात्कार किया, बच्चों को जान से मारा और खूब सारे उन्होंने दंगे किए थे। तो गांधी जी ने इसके लिए क्या किया कि भाई एक दिन के आंदोलन पे बैठ गए, और हालांकि आंदोलन थोड़ा बहुत सक्सेस भी हुआ था और काफी जगह ये आंदोलन गिर भी गया था, मतलब सॉरी आप बोल सकते हो कि यहाँ पे ये जो दंगे फसाद हो रहे थे ये कम भी हो गए थे सिर्फ गांधी जी की वजह से। तो यहाँ पे हम सारे प्रश्न डिस्कस कर चुके हैं। होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। साथ ही साथ आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो for important questions, notes and for other content, ठीक है, जहां पर आपको सारा का सारा कंटेंट मिल जाएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। ऐसी वीडियो आती रहेगी, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो आज के लिए हम इसको यहीं पे समाप्त करेंगे, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए tata, bye bye, see you, meet you again, have a nice day to all.